Welcome back to our channel again, Cyberbugs Cybersecure. We are finding bugs, that's why we are Cyberbugs. मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट अभिषेक जोशी। तो आज हम बात करेंगे subdomain के बारे में। ये subdomain होता क्या है और ये क्यों इम्पोर्टेंट है। अब देखो, अब subdomain इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि जब भी आप पेन टेस्टिंग परफॉर्म करते हो तब आप ये सोचते हो कि मैं कितना ज़्यादा डीप टेस्टिंग कर पाऊँ। ओके, subdomain का मतलब ये कोई अलग डोमेन नहीं होता है। बहुत से लोग इसको लेकर के कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई subdomain जो होता है वो एक अलग डोमेन है। Okay, for example Facebook dot com. Okay, अब फेसबुक डॉट कॉम एक डोमेन है। ये डोमेन के काफ़ी सारे सब डोमेन्स हो सकते हैं, जैसे कि admin dot Facebook dot com, okay, then उसके बाद mail dot Facebook dot com, Facebook dot com, then उसके बाद A D J dot F B dot com, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ, एफ बी डॉट कॉम, ठीक है। अब इस प्रकार से सब डोमेन्स होते हैं। अब पेन टेस्टिंग में आपको हमेशा याद रखना है, अगर आप एक प्रोफेशनल पेन टेस्टर बनना चाहते हो या फिर प्रोफेशनल सिक्योरिटी टेस्टर बनना चाहते हो तो आपको पूरी सिक्योरिटी ऑडिटिंग आनी चाहिए, ठीक है। अब बहुत से लोग क्या करते हैं कि भाई सिर्फ एक ही डोमेन पे टेस्टिंग करते हैं, लेकिन ये टेक्निक जो होती है वो गलत होती है। हमेशा पहले आप इंफॉर्मेशन गैदर कर लो, ठीक है। पहले आप हमेशा उसके बारे में पता कर लो, सेंसिटिव डायरेक्टरीज देख लो, सेंसिटिव यूआरएल्स देख लो, ठीक है। तो हमेशा सेंसिटिव आपको डायरेक्टरी देखना है, हमेशा सेंसिटिव यूआरएल देखना है और हमेशा आपको अपना अटैकिंग एरिया बड़ा करके रखना है। ओके, अब इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे फेसबुक डॉट कॉम पे वल्नरेबिलिटी नहीं मिली तो मुझे बाकी डोमेन पे भी नहीं मिलेगी, ठीक है। डोमेन एक ही है लेकिन उसके subdomain है और वहाँ पे कोडिंग अलग-अलग की हुई है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे पेजेस अलग है, वहाँ पे फंक्शंस अलग चल रहे हैं। तो यहाँ पे आपको अपना अटैकिंग एरिया जो है वो बड़ा करके रखना है, आपको सारी चीज़ों की टेस्टिंग करनी है। तो यहाँ पे मैं एक टूल ऑलरेडी आपको बता चुका था, अगर आपको याद होगा, रेड हॉक। एक और मैं नया टूल आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। अब देखो, अब सबसे पहले मैं आपको सबसे न्यूएस्ट टूल बताता हूँ, ठीक है। गिटहब से आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। One for all, one for all, I think यही नाम है इसका, वन फॉर ऑल, यस, ठीक है। वन फॉर ऑल आप गिटहब पे टाइप कर लेना। Then red hoc, ये भी टूल मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ दोनों के दोनों। तो सबसे पहले मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। कॉपी करने के बाद गिट क्लोन पेस्ट, इसे भी गिट क्लोन करके मैं पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास दो टूल है subdomain स्कैनिंग के लिए। सब लिस्टर भी काम का है, लेकिन सब लिस्टर थोड़ा बहुत मुझे यूज़फुल नहीं लगता, बहुत सारा उसमें बग्स है। आई थिंक अभी उस सब लिस्टिंग में कोई भी अपडेट नहीं आया है। और ये जो वन फॉर ऑल है, ये आपको एक एक्सेल शीट निकाल के देता है पूरे सब डोमेन्स की with IP address with other information. Okay, red hawk आपको डायरेक्ट डायरेक्ट बता देगा, लेकिन ये पूरा एक लिस्ट आपको निकाल करके देता है, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे ये इंस्टॉलेशन के लिए थोड़ा सा वक्त लगेगा इसके लिए, ठीक है, जब तक कि मैं दूसरे टैब पे रेड हॉक को इंस्टॉल कर लेता हूँ। Git clone and paste. Okay, तो यहाँ पे देखो रेड हॉक जल्दी इंस्टॉल हो गया। तो मैं रेड हॉक आपको दिखाता हूँ सबसे पहले। रेड हॉक, ठीक है, पीएचपी में ये टूल बना हुआ है, तो P H P R H W K। अब यहाँ पे मैं कोई भी डोमेन ले रहा हूँ। अब देखो, अब subdomain निकालना कोई इलीगल एक्टिविटी नहीं है, ठीक है। तो मैं किसी भी वेबसाइट के subdomains निकाल करके आपको दिखा सकता हूँ, राइट। तो फेसबुक डॉट कॉम एंटर करता हूँ। अब वेबसाइट अगर एच टी टी पी है तो वन दबाएंगे, एच टी टी पी एस है तो टू दबाएंगे, ठीक है। तो सेकंड नंबर। अब यहाँ पे देखो सबसे सेवन्थ वाला subdomain स्कैनर, ठीक है, ये आपको यूज करना है एंड हिट एंटर करता हूँ मैं, ओके। अब ये थोड़ा सा फास्ट निकाल के देगा, ठीक है, नए वाले टूल से, लेकिन यहाँ पे आपको एक एक करके चीज़ें कॉपी करनी पड़ेंगी, एक एक करके आपको चेक करना पड़ेगा। ये देखो सारे के सारे सब डोमेन्स इसे निकाल के दिए हैं, ठीक है। जैसे मैंने कहा था फेसबुक डॉट कॉम एक डोमेन ज़रूर है, लेकिन उसके subdomain भी होते हैं, जैसे कि यहाँ देखो age resolver dot Facebook dot com, ठीक है, F B chrome village dot Facebook dot com, काफ़ी सारे यहाँ पे subdomain जो है वो फेसबुक के अवेलेबल है। जितनी ज़्यादा बड़ी वेबसाइट होती है ना, आपको उतना ज़्यादा टेस्टिंग करना पड़ता है, ठीक। एक दिन में कोई भी ऑडिटिंग नहीं होती है, कम से कम उसे एक हफ्ता, पाँच दिन या फिर कभी कभी पंद्रह दिन या महीना भी लग जाता है। वो डिपेंड करता है कि आपका अटैकिंग एरिया कितना बड़ा है, आपका जो टारगेट है वो कितना बड़ा है, आप किस प्रकार से उसे टेस्टिंग कर रहे हो, आपका प्लान क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो रेड हॉक तो आपको मैंने ऑलरेडी दिखा चुका था। अब यहाँ पे वन फॉर ऑल की बारी है, तो इसे एक बार इंस्टॉल कर लेते हैं। ये आई थिंक हंड्रेड एम बी के ऊपर जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा ये बड़ा टूल है क्योंकि ये जो क्रॉल करता है वो सारे के सारे सर्च इंजिन्स को लेकर के क्रॉल करता है, लाइक तुम्हारा गूगल, याहू हो गया, मैं दिखाता हूँ एक बार, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे वन फॉर ऑल, आप इसको एक बार रीड करोगे, ओके, ठीक है, रीड करने लायक तो कुछ है नहीं क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे सब चाइनीज़ में लिखा हुआ है। खैर टूल आपको इंग्लिश में मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बेस्ट टूल है, ओके। तो ये सारी चीज़ें आपको क्रॉल करके देता है, काफ़ी अच्छी काफ़ी अच्छी तरीके से निकाल करके देता है ये।
अब देखो, अब यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है, तो C D C D one for all करता हूँ मैं, एल एस। अब जब भी आप कोई टूल इंस्टॉल करते हो ना तो हमेशा इसकी रिक्वायरमेंट इंस्टॉल कर लिया करो, अदरवाइज बहुत से लोग बोलते हैं कि यार टूल इंस्टॉल नहीं हो रहा, दिक्कत आ रही है, तो यार इंस्टॉल कर लिया करो, चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप करो, ठीक है। हमें चीज़ें पता नहीं होती है तो हम लोग फिर सोचते हैं कि यार टूल कुछ काम का नहीं है, बेकार है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे टूल बहुत काम का है, तो हमेशा टूल को पहले इंस्टॉल कर लो। इंस्टॉल डैश आर, क्योंकि रिक्वायरमेंट्स डॉट टी एक्स टी अपनी जो डिपेंडेंसीज है, जो भी रिक्वायरमेंट है वो मैच करती है, ठीक है। ऑलरेडी सेटिस्फाइड है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन किसी किसी के इसमें सेटिस्फाइड नहीं होती है, राइट। अब यहाँ देखो, अब मुझे यहाँ पे, अ, वन फॉर ऑल को एग्जीक्यूटेबल बना देना है। मैं सबको एग्जीक्यूटेबल बना देता हूँ ताकि मुझे टूल को रन करने में दिक्कत ना हो, ठीक है। अदरवाइज बग्स आने के चांसेस हैं, इसलिए हमेशा मेक एग्जीक्यूटेबल। मैं ट्रिपल सेवन इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मुझे सारे सारों को देना है, ग्रुप, यूज़र और मेरे रूट को, ठीक है। अगर एज ए सिक्योरिटी पर्सन देखा जाए तो मैं सिर्फ रूट को ही देना चाहिए, बाकी लोगों को नहीं देना चाहिए, लेकिन मैं लाइक खुद का मेरा पीसी है, खुद का सिस्टम है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब एल एस, इसको मैं Python three paste dash dash target, ठीक है, डैश डैश हेल्प करोगे या फिर डैश एच करोगे तो आपको यहाँ पे सारे के सारे स्विचेस मिल जाएंगे कैसे आपको इसे यूज़ करना है। ओके, तो फिर यहाँ पे मैं डैश डैश टारगेट करता हूँ, ठीक है, Facebook dot com and last में रन करके एंटर कर देना है। ओके, अब देखो वन फॉर ऑल टूल आपका रन हो रहा है प्रॉपरली, ठीक है। अब ये काफ़ी अच्छी तरीके से सारे के सारे मॉड्यूल्स यूज़ कर रहा है। ये देखो query max, A F X check, nsec check, query N S, ये सारे के सारे मॉड्यूल से, सारे के सारे सोर्स से आपको सब डोमेन निकाल करके देता है। ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है रेड हॉक से। अब ऑलमोस्ट हाफ एन आवर बाद इसने सारा के सारा रिजल्ट मुझे निकाल के दिया है एक सी एस वी फाइल में। ओके, अब सी एस वी फाइल को, अ, देखने के लिए सिंपल उसी टूल में एल एस करूँगा मैं। यहाँ पे आपको दिखेगा रिजल्ट, ठीक है। पाथ आपको यहाँ पे दी होती है, ठीक है, यहाँ पे देखो तो सी डी रिजल्ट एल एस। अब देखो यहाँ पे ये अपनी सी एस सी फाइल है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपनी सी एस सी फाइल है। अब इसको मैं मूव कर लेता हूँ डेस्कटॉप पे, अभिषेक एंड डेस्कटॉप। ओके, अब डैक डैक डेस्कटॉप पे जाता हूँ मैं।
एंड इसको ओपन करता हूँ, ठीक है। अब देखो रेड हॉक आपको सिर्फ और सिर्फ कुछ मिनिमम चीज़ें ही निकाल के देगा, लेकिन ये आपको पूरा के पूरा एक subdomain की लिस्ट बना करके देता है विथ आईपी एड्रेस। ओके, तो ये काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा बाकी टूल से, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। एक सी एस वी फाइल आपको निकाल के देता हूँ, इसने कम से कम आ, ये देखो एटलीस्ट, ठीक है, फाइव थाउजेंड subdomain जो इसे निकाल के दिए, ये बहुत बड़ी लिस्ट है। ओके, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, आप रेड हॉक भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा है। तो इसके लिए ये काफ़ी ज़्यादा टाइम लेगा, लेकिन आपको सारे के सारे subdomain ये निकाल करके देता है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना cyberbugs को। मिलते हैं अगले वीडियो में।